सो हे गाइस, इस video में बात करेंगे Malegaon Ka Chintu शो के बारे में और जानेंगे क्यों जो शो था वो बंद हुआ था, इस शो के बंद होने का क्या रीज़न था और भी कई सारी इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करने वाले हैं शो के बारे में। तो video को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब भी कर देना। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं, let's begin. तो ये शो एक साइलेंट कॉमेडी शो था जो टेलीकास्ट होता Sony SAB TV चैनल पर और इस शो का फर्स्ट एपिसोड जो टेलीकास्ट हुआ था वो था 6 अगस्त 2010 को और लास्ट एपिसोड इस शो का टेलीकास्ट होता 30 नवंबर 2014 को। तो चार साल तक चला ये शो और शो के तीन सीजन जो वो टेलीकास्ट हुए थे और टोटल एपिसोड इस शो के बने थे 75। तो इस शो के सेकंड सीजन का नाम था चिंटू बन के जेंटलमैन और ये 15 दिसंबर 2012 से लेकर 6 जुलाई 2013 तक टेलीकास्ट हुआ था। तो इस शो के थर्ड सीजन का नाम था चिंटू और पिंटू और ये 27 सितंबर 2014 से लेकर 30 नवंबर 2014 तक ही चल पाया। तो इस शो की प्रोड्यूसर थी दीप्ति भटनागर और इस शो के डायरेक्टर थे शेख नासिर और इस शो की प्रोडक्शन कंपनी थी दीप्ति भटनागर प्रोडक्शंस। तो इस शो की जो स्टोरी है वो चिंटू नाम के एक छोटे से शहर में रहने वाले लड़के के चारों ओर घूमती है, जिसकी हरकतें मिस्टर बीन से काफ़ी ज़्यादा मिलती जुलती है। तो चलिए बात करते हैं शो की कास्ट के बारे में और इस शो में चिंटू का जो रोल प्ले किया था वो क्या था अल अमीन शेख ने और इस शो में पिंटू का जो रोल प्ले किया था वो क्या था अल डाकिन सिंह ने और इस शो में पिंकी का जो रोल प्ले किया था वो क्या था अश्विनी खैरनार ने। तो ये थी इस शो की मेन कास्ट। तो चलिए बात करते हैं शो के बंद होने की या फिर ऑफ एयर होने की। तो इस शो के बंद होने का रीज़न था इस शो के एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिस्पॉन्स को लेकर, क्योंकि लोगों ने जो है बाद में इस शो को कुछ खास पसंद नहीं किया था, जिसकी वजह से इस शो की जो टीआरपी थी वो काफ़ी कम आ रही थी। तो टीआरपी कम आने की वजह से चैनल को कुछ प्रॉफिट नहीं हो रहा था, जिसकी वजह से चैनल ने इस शो को बंद किया था। तो ये था इस शो के बंद होने का रीज़न। I hope ये video आपको अच्छी लगी होगी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। इसी तरह की मज़ेदार video देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।